दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, आपके लिए इस वीडियो में मैं टेस्ट लेकर आया हूं। ये टेस्ट हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप ये टेस्ट लगाइए, अपनी तैयारी को आप चेक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। साथ साथ दोस्तों, मैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए दोपहर 12 बजे Unacademy पर होने वाली लाइव क्लास की लिंक मिल जाएगी। आप मुझसे Unacademy पर भी पढ़ने के लिए जुड़ सकते हैं। करेक्ट दोपहर 12 बजे मेरी क्लास Unacademy पर शुरू हो जाएगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दी है क्लास की, लिंक पर क्लिक करके क्लास का नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। साथ साथ मैंने अपनी प्रोफाइल लिंक भी दे दी है, तो मेरी प्रोफाइल लिंक पर क्लिक करके मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाली सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाए। अगर आपके मोबाइल में Unacademy की एप्लीकेशन नहीं है और आप दोपहर 12 बजे आना चाहते हैं पढ़ने के लिए मुझसे, तो आप Unacademy के एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। ये एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पर आसानी से अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में अपना मोबाइल नंबर डालिए, रजिस्टर्ड करिए, ओटीपी आएगा, एप्लीकेशन चालू हो जाएगी। जब एप्लीकेशन चालू हो जाएगी तो मुझसे पढ़ने के लिए एग्जाम सेलेक्ट करने वाले option my goals manage exam में आपको जाना है और एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करना है। याद रखिएगा दोस्तों, मैं Unacademy पर एसएससी कैटेगरी में फ्री पढ़ाता हूं, इसीलिए आप सिर्फ और सिर्फ एसएससी एग्जाम ही सिलेक्ट करिएगा। जैसे ही आप एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करेंगे, आपसे आपकी एप्लीकेशन को फ्री करने के लिए एक एनरोल कोड मांगा जाएगा और कोड आपको क्या डालना है, AEGG, ये चार अक्षर का कोड है। ये कोड जैसे ही आप एंटर करेंगे, Unacademy की एप्लीकेशन अनलॉक हो जाएगी और फिर आप मेरी हर क्लास को नोटिफिकेशन पर दी हुई लिंक, नोटिफिकेशन प्राप्त करके और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक्स पर क्लिक करके डायरेक्ट देख सकेंगे। तो चलिए, मैं आपका वेट कर रहा हूँ। करेक्ट 12 बजे क्लास में ज़रूर आ जाइएगा, लाइव क्लास में अपने दोस्तों को भी लेकर आइएगा। चलिए अभी हम टेस्ट शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, द्रव्यमान और वेग का गुणनफल क्या कहलाता है? तो द्रव्यमान और वेग का गुणनफल संवेग कहलाता है, राइट आंसर है। गतिमान रेलगाड़ी में बैठे मनुष्य एक दूसरे के सापेक्ष कैसे होते हैं? तो गतिमान रेलगाड़ी में बैठे हुए मनुष्य एक दूसरे के सापेक्ष जो है विराम अवस्था में होते हैं। सर्पी घर्षण किस प्रकार का घर्षण बल होता है? राइट आंसर क्या है? तो सर्पी घर्षण जो है गतिज घर्षण का एक प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बल और विस्थापन का गुणनफल किसके बराबर होता है? तो बल और विस्थापन का गुणनफल जो है कार्य के बराबर होता है। स्थिर वैद्युत बल जो है इनमें से कौन सा बल है? तो स्थिर वैद्युत बल जो है इनमें से संरक्षी बल है, राइट आंसर हो जाएगा। कार्य करने में मानव शरीर के द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा कौन सी ऊर्जा होती है? तो कार्य करने में मानव शरीर के द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा होती है, राइट आंसर। जो हमारे अंदर कैलोरी होती है वो हम यूज़ करते हैं, तो आप इस इसे कैलोरी को रासायनिक ऊर्जा में व्यक्त कर सकते हैं। कौन सा एक संस्पर्श बल नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण जो है एक संस्पर्श बल नहीं है, दिखाई नहीं देता लेकिन आपको फील होता है, यह एक स्पर्श बल का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुक का नियम परिभाषित किसे करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो हुक का नियम जो है प्रत्यास्थता गुणांक को परिभाषित करता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्णतः दृढ़ वस्तु के लिए यंग प्रत्यास्था गुणांक कितना होगा? तो जो वस्तु एकदम दृढ़ है तो वो खिंचेगी ही नहीं, तो जब नहीं खिंचेगी तो उसके लिए प्रत्यास्था गुणांक शून्य होगा। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव का दाब निर्भर किस पर करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो द्रव का दाब जो है ये निर्भर करता है गहराई, घनत्व, गुरुत्वीय त्वरण तीनों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब पानी जम जाता है तो उसका घनत्व कैसा होता है? राइट आंसर क्या है? तो जब पानी जम जाता है तो उसका घनत्व जो है घट जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बर्नौली प्रमेय इनमें से किस पर आधारित है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो बर्नौली प्रमेय जो है ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी श्यानता अधिक होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सबसे इनमें श्यानता अधिक कोलतार की होती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो क्या होता है? तो पृष्ठ तनाव पर, तो शुद्ध जल में जब डिटर्जेंट डालते हैं तो पृष्ठ तनाव जो है वो घट जाता है। राइट आंसर है। पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना किसका उदाहरण है? तो पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना जो है यह आवर्त गति का उदाहरण है। सैद्धांतिक रूप से मुक्त दोलन की ऊर्जा कैसी होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सैद्धांतिक रूप से मुक्त दोलन की ऊर्जा जो है नियत रहती है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु में ध्वनि तरंगें कैसी होती हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वायु में ध्वनि तरंगें जो है अनुदैर्ध्य रूप में चलती हैं। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो ध्वनि की प्रबलता जो है ये ध्वनि तरंगों की आवृत्ति और वेग पर निर्भर करती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ताप वृद्धि के कारण वस्तु की लंबाई में प्रसार जो होता है उसे क्या बोलते हैं? तो ताप वृद्धि के कारण वस्तु की लंबाई में जो प्रसार होता है उसे रेखीय प्रसार बोला जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसमें अधिक विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो अधिक विशिष्ट ऊष्मा का मान जो है जल का होता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, धातु के टेबल पर रखा गर्म कॉफी का मग किस विधि से ठंडा होता है? तो धातु के टेबल पर रखा गर्म कॉफी का मग जो है ये ठंडा होने में चालन, संवहन, विकिरण, वाष्पीकरण तीनों चारों ही प्रक्रिया उपयोग करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, समदाबी प्रक्रम में क्या नियत रहता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो समदाबी प्रक्रम में दाब जो है ये नियत रहता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, इंजन की दक्षता कैसी हो सकती है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो इंजन की दक्षता जो है सदैव एक से कम होती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, एक फ्यूज तार कैसा होना चाहिए? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो एक फ्यूज तार जो है हमेशा चालक और निम्न गलनांक वाला, उच्च चालकता और निम्न गलनांक वाला होना चाहिए। कैसा? उच्च चालकता और निम्न गलनांक वाला होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव होगा तो वो तीसरा ध्रुव क्या कहलाएगा? तो यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव होगा तो वो तीसरा ध्रुव जो है वो परिणामी ध्रुव कहलाएगा। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हीरा इनमें से क्या होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो हीरा जो है प्रतिचुंबकीय पदार्थ है एक प्रकार से, राइट आंसर है। इनमें से कौन लोह चुंबकीय है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो इनमें से लोह चुंबकीय जो है निकल है, राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी व्यवहार किस प्रकार का करती है? राइट आंसर क्या है? तो पृथ्वी जो है एक चुंबक की भांति व्यवहार करती है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर का क्रोड के लिए सर्वोत्तम द्रव्य क्या है? तो ट्रांसफार्मर के क्रोड के लिए सर्वोत्तम द्रव्य जो है नर्म लोहा है। हेनरी किसकी इकाई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो हेनरी जो है स्वप्रेरकत्व की इकाई है, राइट आंसर हो जाएगा। माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति कैसी होती है? तो माध्यम में तापमान की वृद्धि के साथ में प्रकाश की गति वैसी ही रहती है। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो प्रकाश का वेग सर्वप्रथम जो है रोमर के द्वारा ज्ञात किया गया। प्रकाश का वेग किसमें अधिकतम होता है? राइट आंसर क्या है? तो प्रकाश का वेग अधिकतम होता है निर्वात में। उत्तल लेंस और अवतल दर्पण, उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण हैं? तो उत्तल और अवतल दर्पण जो है गोलीय दर्पण के उदाहरण हैं। किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह क्या करती है? तो जिसे वह परावर्तित करती है उसी के कारण वह रंग होता है। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। क्या रहा स्कोर ज़रूर शेयर करिएगा और 12 बजे दोपहर में ज़रूर क्लास में टाइम पर आ जाइएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दी है। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।